हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है magnet brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री करवाया और कह दे भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा या फिर कोई चार्ज पे करना पड़ेगा तब जाके आपको कंप्लीट वीडियोज मिलेगी। तो भैया ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको best quality content, complete content और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो भाई इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं सांख्यिकी चैप्टर, जो कि कक्षा नौवीं का पार्ट चौदह है और इसमें हम आज पहुंच चुके हैं इसके उदाहरण एक दो तीन चार, मतलब इन उदाहरणों को आज करने वाले हैं कंप्लीट। और इससे पहले हम कर चुके हैं इसमें चौदह दशमलव एक प्रश्नावली को कंप्लीट, और उससे पहले हमने किया था सबसे बेहतरीन सेशन जो कि इस चैप्टर के लिए था, जिसमें हमने इसके पूरे कॉन्सेप्ट को, यानी इसके सभी अवधारणाएं, सभी सारे रूल रेगुलेशन जितने भी इस चैप्टर में यूज होने वाले हैं, हर चीज को बिल्कुल बिल्कुल हमने डीपली और बेसिक तरीके से बिल्कुल हमने करवाया था। और भाई उसको जिसने भी नहीं देखा है जरूर देख लेना, जिसने भी उसको देख लिया कंप्लीटली तो उसके बाद ये चैप्टर हो जाएगा बिल्कुल आसान। ओके, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई इन चार क्वेश्चनों में कैसे कैसे किस टाइप के क्वेश्चन है। ओके, तो भाई करते हैं स्टार्ट। तो यहां पर भाई सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन में कहा गया है कि गणित की परीक्षा में 10 विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक लीजिए। भाई 10 विद्यार्थी हैं जो कि गणित परीक्षा में थे, और उसके बाद कहा गया इन आंकड़ों का परिसर यानी कि रेंज हमें निकालना है। रेंज कैसे निकालना है? रेंज का मतलब होता है सबसे कम वाला सबसे ज़्यादा, उसको कहा जाता है रेंज। अब उसके लिए क्या है, तो भाई इसके दो तरीके हैं, या फिर आप इसमें देखो सबसे छोटा कौन सा है सबसे बड़ा कौन सा है, उस अनुसार आपका रेंज आएगा। ओके, या फिर क्या करना है, इसको बढ़ते क्रम में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको बढ़ते क्रम में पहले कन्वर्ट कर देता हूँ। तो बढ़ते क्रम में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे छोटा वाला कौन सा है, तो भाई इसमें हमने कर दिया भाई बयालीस नहीं है, सबसे छोटा मुझे दिख रहा है पच्चीस, तो हमने लिखा भाई पच्चीस आ गया, ठीक है, फिर फिर छत्तीस आ गया, और उसके बाद पच्चीस के बाद छत्तीस है, फिर बयालीस है, ठीक है, और बयालीस के बाद पचपन है, पचपन के बाद हमें दिख रहा है कितना भाई साठ, फिर बासठ दिख रहा है भाई बासठ दिख गया, और बासठ के बाद भाई कितना आ रहा है, तो बासठ के बाद हम देख रहे हैं तिहत्तर आ रहा है, फिर पिचहत्तर आ रहा है, फिर अठहत्तर आ रहा है, और फिर पंचानवे आ रहा है। भाई ये चीज़ हमारे पास आ गया। अब भाई इसको चेक करने के लिए काउंट करेंगे तो भाई ये तो टोटल दस थे, क्योंकि दस विद्यार्थी तो दस ही होंगे, तो इसको भी गिनते भाई ये भी दस होने चाहिए। तो भाई दो दो चार दो छः दो आठ और दो दस। भाई कभी भी गलती से एक आधा छूट जाता है, क्योंकि हाँ ढूंढने में थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाती है, तो छूट भी सकता है। तो उस कंडीशन में हम इसको काउंट जब कर लेंगे ना, इसको जब देख लेंगे, गिन लेंगे भाई कितने हैं, अगर वो सेम आते हैं मतलब हम सही जा रहे हैं। ओके, अब इसके बाद कहा जाए भाई इन आंकड़ों का, भाई इसमें लिखेंगे भाई इन आंकड़ों का, इन आंकड़ों का परिसर जो है, परिसर कह लें या फिर रेंज कह लें, इन आंकड़ों का परिसर कह लें या फिर रेंज कह लें, और वो कितना होगा, तो वो होगा यहाँ पर हम देख पा रहे हैं 25 से पंचानवे जा रहा है, तो इसका रेंज कितना आ जाएगा, तो रेंज आ जाएगा इसका 25 से पंचानवे। डन। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, हमने इसका रेंज ज्ञात कर लिया है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर इसका रेंज ज्ञात करना हो यानी परिसर ज्ञात करना हो तो इस तरीके से हम ज्ञात कर सकते हैं। डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई ठीक है, तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का है। ओके चलो, हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये कह रहा है एक विद्यालय की नवीं कक्षा के 30 विद्यार्थियों द्वारा 100 अंकों में से प्राप्त किए गए अंक लीजिए लीजिए। इन आंकड़ों को एक बारंबारता बंटन सारणी के रूप में प्रस्तुत कीजिए। भाई बारंबारता बंटन सारणी के रूप में हमें प्रस्तुत करना है। अब वो किस अनुसार प्रस्तुत होगा तो उसको हम यहाँ पर देखते हैं। तो जैसा कि हम यहाँ देख पा रहे हैं जितने भी अंक हैं उनको बढ़ते क्रम में लिखते जाएंगे। अब भाई बढ़ते क्रम में इसने दिया नहीं है, लेकिन बढ़ते क्रम में हम लिखते जाएंगे। और लिखते कैसे जाएंगे तो इसके लिए हमें इसने कहा है बारंबारता बंटन में सारणी बनानी है, यानी कि मैं क्या कहूंगा भाई यहां पर क्या करते हैं, ये लिखा मैंने अंक, ठीक है, ये अंक हो गया, और उसके बाद यहां पर लिखेंगे बारंबारता, भैया आ गया भाई बारंबारता और अंक आ गया, डन, कोई दिक्कत नहीं। अब आते हैं इसमें अंक पे, सबसे छोटा अंक कौन सा है तो 10 है, तो भाई हमने यहाँ पर लिखा अंक आए थे 10, और 10 कितनी बार आ रखे हैं, तो 10 की हम बात करें तो 10 कितनी बार आ रखा है, तो 10 तो भाई एक ही बार है, तो हमने यहाँ बारंबारता में एक लिख दिया, ठीक है भाई, ये एक आ चुका है। चलो भाई उसके बाद क्या है भाई, उसके बाद हम देखते हैं उससे बड़ी संख्या कौन सी है, तो उससे बड़ी संख्या मुझे इसके अंदर सिर्फ 20 दिख रही है, ठीक है, तो 20 है तो 20 से कितनी बार आ रखा है, तो 20 की हम बात करते हैं तो वो भी एक बार आ रखा है, <clears throat> ठीक है। उसके बाद उससे बड़ी संख्या कौन सी है, तो उससे बड़ी संख्या की मैं बात करता हूं तो यहाँ पर मुझे 36 दिख रहा है, ठीक है। अब 36 को गिनते हैं कितने 36 हैं इसमें, तो 36 की बात करें तो एक 36 है भाई, दो 36 है और तीन 36 है, ठीक है। और कहीं 36 दिख रहे हैं, और 36 की बात करो पहले लाइन में नहीं है, दूसरे लाइन में दूसरा 36 नहीं है और तीसरे लाइन में भी नहीं है, यानी तीन 36 है, यानी हम इसमें लिख सकते हैं तीन तो 36 आ गए हैं, ठीक है। उसके बाद भाई इनको मिटाया और उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या है, तो 36 से बड़ा हमारे पास 40 है, 40 कितने हैं, तो भाई एक 40 है इस लाइन में, ठीक है, दूसरा 40 भाई इस लाइन में, दूसरा और तीसरा 40 इसी लाइन में है, और उसके बाद तीसरा 40 भाई इस लाइन में है, ठीक है। तो 40 कितने आ गए भाई, टोटल चार 40 हो गए। तो भाई यहाँ पर मैंने देखा 40 जो है वो 4 है, ठीक है, ये 40 खत्म। उसके बाद 40 से बड़ा संख्या कौन सा है, तो भाई 50 मुझे दिख गया, लेकिन 50 से और कितने हैं भाई, पचास है भाई, चालीस से बड़ा पचास है यहाँ पे। तो भाई यहाँ पर हमने लिखा कितना, तो पचास लिख दिया। और पचास को मैं जब लिखता हूँ तो कितने पचास आ रहे हैं, तो पहले वाले लाइन में एक पचास है, ठीक है। दूसरे वाले लाइन की बात करें तो इसमें पचास है ही नहीं। तीसरे वाले लाइन में एक और दो, भाई दो पचास है, ये आ गया, यानी टोटल पचास जो है वो तीन आ चुके हैं, ठीक है, पचास तीन आ चुके हैं। ओके, अब भाई पचास भी खत्म हमारे पास। उसके बाद हम देखते हैं भाई नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट हमारे पास पचास के बाद आता है छप्पन आता है, ठीक है भाई, पचास के बाद छप्पन आ रहा है। तो छप्पन देखें तो एक छप्पन इसके अंदर आ रखा है, ठीक है भाई। दूसरे के अंदर की बात करें तो भाई कितना आ रहा है भाई, दूसरे के अंदर छप्पन छप्पन, दूसरे में छप्पन तो नहीं है, तीसरे में छप्पन, तो भाई ये एक छप्पन आ गया ये, ठीक है भाई, दो छप्पन आ रखे हैं, यानी मैं छप्पन की बात करूँ तो ये छप्पन आ गया जो कि दो हैं। अच्छा, मैं क्या करता हूँ, उन उन नंबर्स को काट देता हूँ जो जो नंबर्स का यूज़ हो चुका है। तो भाई कौन कौन से नंबर का यूज़ हो चुका है, तो भाई ये दस बीस ये कट चुके हैं और ये ये भी कट चुका है, ठीक है। और उसके बाद हम बात करते हैं छत्तीस चालीस, छत्तीस चालीस, चालीस पचास, पचास छप्पन, भाई ये नंबर्स कट चुके हैं जिससे कम नंबर बचे और हमें ढूंढने में आसानी हो गई। ओके, अब आते हैं भाई, हम करते हैं कलर चेंज पेन का, और उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर कि भाई अब अगला कौन सा है। तो अगले की बात करें साठ है, तो साठ की बात करें तो एक साठ है, दो साठ है और तीन साठ है। और कहीं साठ दिख रहा है तो और कहीं साठ नहीं दिख रहा, एक और साठ दिख गया यहाँ पर भाई, यहाँ पर चार साठ है हमारे पास। डन भाई, कितने साठ है, चार साठ है। तो भाई यहाँ पर लिखा हमने साठ और ये आगे चार। ओके, तो भाई यहाँ पर हमने देखा इन चारों साठ को भी अब खत्म कर देते हैं, ये चारों साठ भी खत्म हो गए हैं। उसके बाद भाई बड़ी संख्या कौन सी है, तो साठ के बाद हम देखते हैं तो भाई सत्तर है। भाई साठ के बाद सत्तर की बात करें तो सत्तर कौन सा है, तो एक सत्तर आ गया, और इधर देखते हैं तो दो और तीन सत्तर आ गया, और यहाँ चार सत्तर आ गया। यानी कि मैं इस आंकड़ों में लिखता हूँ कि सत्तर जो आ गए हैं वो कितने आ गए हैं, ये भी चार आ चुके हैं। ओके, अब उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं भाई सत्तर भी हमारे कट चुके हैं, भाई सत्तर कट गया, हमारे सारे सत्तर कट गए हैं, ठीक है। अब उस सत्तर से बड़ा कौन सा है, तो सत्तर से बड़े की बात की जाए तो बहत्तर आ रहा है, ठीक है। तो बहत्तर को हम देखते हैं बहत्तर कितने हैं, तो भाई यहाँ पर लिखा बहत्तर, और बहत्तर हमारे पास कितना है, तो भाई एक ही बहत्तर है। बहत्तर की बात करें तो भाई यहाँ पर भाई नीचे बहत्तर नहीं है, यहाँ एक बहत्तर है और इसके अंदर बहत्तर नहीं है, मतलब एक ही बहत्तर है, तो एक लिख दिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं तो बहत्तर से बड़ा आता है अस्सी, भाई अस्सी आता है, तो अस्सी की बात करें तो अस्सी भी हमारे पास एक ही अस्सी है, भाई एक अस्सी है बस, डन, एक ही अस्सी है, तो हमने यहाँ पर लिखा अस्सी, वो भी एक आ गया, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट आता है भाई क्या, तो अस्सी से बड़ा आता है अट्ठासी, अट्ठासी कितने, एक है और दो है, भाई दो अट्ठासी है। ओके भाई दो अट्ठासी है तो अट्ठासी को दो लिख दिया।
उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास क्या, बानवे, बानवे ही आता है भाई, अट्ठासी के बाद बानवे ही आता है। तो बानवे कितने हैं, तो एक दो तीन बानवे है, ठीक है, बानवे तीन है। तो भाई बानवे को लिखा हमने तो, तो ये तीन आ गया, और पंचानवे से बड़ा है जो कि आखिरी एक बचा है वो भी हमारे पास आ चुका है, और वो कितना एक है। अब देखो हमें चेक करना है क्या ये सही है, मतलब सारा कैलकुलेशन ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो भाई इन बारंबारता को जोड़ना होगा। क्या ये जोड़कर टोटल तीस विद्यार्थी आ रहे हैं? अगर तीस विद्यार्थी आ रहे हैं इसका मतलब आपका कैलकुलेशन बिल्कुल ठीक चल रहा है। तो यहाँ पर मैंने देखा भाई दो तीन दो पाँच, पाँच चार नौ और नौ तीन बारह, बारह के बाद तेरह चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह और चार बाईस, तेईस चौबीस और पच्चीस और पाँच तीस, बिल्कुल ठीक आ रहा है। यानी कि ये टोटल हमारे पास तीस आ रखा है भाई, तीस आ रखा है। ओके, तो हमें इसने कहा था इन आंकड़ों को बारंबारता बंटन सारणी के रूप में प्रस्तुत कीजिए, और ये प्रस्तुत हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं। ओके, अब यहाँ पर आप इसमें देख रहे हो तो सारे उल्टे फुल्टे आ रखे, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल अरेंज फॉर्म में है। आप बिल्कुल समझ सकते हो कि भाई अगर आपसे कहा जाए <coughs> कि भाई साठ अंक प्राप्त किया, साठ से ज़्यादा अंक वाले कितने बच्चे हैं, तो भाई सीधे आप यहीं से जोड़ के बता दोगे, ठीक है भाई, <coughs> यहीं से जोड़ के बता दें। आपसे कहा जाए सत्तर अंक वाले कितने, तो भाई सत्तर चार है भाई, सीधे बता दिया। यानी अब ये जो डाटा है ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा है, यानी कि आप इन ये जो आपके पास आंकड़े थे इन आंकड़ों को जैसे इसमें प्रस्तुत किया तो हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो गया, यानी कि बहुत ज़्यादा हमें ज्ञान दे रहा है, यानी कि हम इससे एनालाइज कर पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं इससे। ओके, चलो भाई ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और अब आपको आ चुका है बारंबारता बंटन किस तरह से हम ज्ञात कर पा रहे हैं। ओके, चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला हमारा है वन महोत्सव के दौरान सौ विद्यालयों में प्रत्येक विद्यालय में सौ पौधे लगाए गए हैं। भाई मतलब वन महोत्सव हुआ था भाई, सौ विद्यालय में हुआ था, सौ विद्यालय ने ठाना था भाई, और उनकी पौधे लगाएंगे, और उन सबने सब विद्यालय में सौ सौ पौधे लगाए गए। डन, चलो ठीक है भाई। एक महीने बाद लगाए गए पौधों में से बचे गए पौधों की संख्या निम्न थी, यानी कि एक महीने बाद क्या हुआ, कुछ पौधे खराब हो गए, चाहे किसी गाय ने खा लिया, चाहे बकरी ने खा गई, कुछ भी हो गया, ठीक है, पौधे खराब हो गए। ओके, फॉर एग्जाम्पल जैसे आप देख पा रहे हो, जैसे यहाँ पर पैंसठ लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर सौ पौधे लगाए गए होंगे और उसके बाद पैंसठ बचे होंगे। भाई ये वाला जो स्कूल रहा होगा इसके अंदर सौ में से छियानवे पौधे बचे हुए हैं, ठीक है भाई। इधर की बात करें, इसमें अड़तीस पौधे बचे हुए हैं, इसमें अट्ठाईस बचे हुए हैं, इसमें पंचानवे बचे हुए हैं। इस तरह से सारे आ, स्कूलों के हैं पौधे जितने भी बचे बचे हुए हैं उन सब के उन सबको यहाँ पर प्रस्तुत किया गया, सबको यहाँ पर लिखा गया कि भाई हर एक स्कूल में कितने कितने पौधे बचे हुए हैं एक महीने बाद। ओके, चलो भाई ठीक है। उसके बाद भाई इसने क्या कहा है कि भाई एक महीने बाद लगाए गए पौधों में से बचे गए पौधों की संख्या निम्न थी और उनको वर्ग 20, 29, 30, 39 इस तरह के वर्ग बनाएं और उसके अंदर लेकर एक वर्गीकृत बारंबारता बंटन बनाइए, मतलब एक वर्गीकृत बारंबारता बंटन हमें बनाना है। तो भाई जैसे कि आप देख पा रहे हो 20 से 29, तो 20 से 29 में कितने आपके पास हैं तो उसको आपको गिनना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल 20 से 29 की बात की जाए तो जैसे आप देख पा रहे हो एक तो ये आ गया, ठीक है, और इसके अंदर कोई है तो नहीं है। दूसरे इसकी बात करें तो यहाँ पर भाई 20 वाला तो नहीं है, इधर की बात करें तो भाई 20 वाला नहीं है, इधर की बात करें तो यहाँ पर 20 वाला नहीं है, इसके अंदर बात की जाए तो 20 वाला नहीं है, ठीक है भाई। इसके बाद यहाँ की बात की जाए तो इसके अंदर हम देख पा रहे हैं एक ये है और एक ये है, यानी पिछले वाले की बात की जाए तो भाई यहाँ तो कितने हैं, दो हैं भाई, यहाँ दो हैं, ठीक है। और उससे पीछे की हम बात करते हैं तो यहाँ पर भाई कितने हैं, तो यहाँ पर एक है भाई, दो और एक तीन हो गए भाई, तीन आ चुके हैं। यानी कि आपने यहाँ पर देखा इस वर्ग में तीन आ रहे हैं। ऐसे ऐसे आपको क्या करना है, पूरा वर्ग बनाना है। तो इसमें आपको सारी चीज़ें चुननी है और तालिका कुछ इस तरीके की बनानी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि भाई क्या चीज़ है भाई, 20 से 29 के बीच तीन थे तो भाई मिलान चिन्ह तीन बनाया, एक दो तीन। भाई इसको क्या करना है, ये हमारी आ, क्लास इंटरवल है जो यहाँ पर वर्ग अंतराल जैसा कि क्वेश्चन में कहा था इस अनुसार लिखना है, तो इस अनुसार हमने लिख दिया है। उसके बाद भाई क्या कहा है, तो इसमें से हमने गिना तो तीन था तो तीन लिखा और तीन यहाँ बारह बार आ गया, डन। उसके बाद 30 से 39 की बात की है तो इसमें 14 आ रहे हैं, ठीक है भाई, इसमें कितने आ रहे हैं, 14 आ रहे हैं, तीन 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 पंद्रह चौदह आ रहे हैं, ठीक है। तो ये 14 आ रहे हैं आपके पास, तो उस कंडीशन में क्या होगा भाई, 14 हम उसमें काउंट करेंगे। जैसे कि मैं एक बार एक और काउंट करके बता देता हूँ, 30 से उनतालीस के बीच वाले, तो 30 से उनतालीस का अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो कितना आ रहा है, तो भाई ये एक आ गया, ठीक है, दो आ गया, ये आ गया, तीन चार, और यहाँ पर चलते जा रहे हैं नहीं है, और इसकी बात करते हैं तो पाँच, और ये भाई ये नहीं आ रहा, आगे चलते जाते हैं, इसमें भी नहीं है, और इसमें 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 भी नहीं है, मतलब दो दो चार एक पाँच, यानी पाँच तो पहले वाले पे आ गए, ठीक है। अब आगे, आगे भी आते हैं, ठीक है, आगे की बात करते हैं तो यहाँ पर कितने आ रहे हैं, तो इसके अंदर भाई एक है, दो है और तीन है, और भाई यहाँ पर देखा चार है, पाँच है, उसके बाद फिर छः है, और उसके बाद इसमें नहीं दिख रहा, सात है, आठ है, और कहीं दिख रहा है हमें, और एक ये भी नौ है, ठीक है। टोटल हमारे पास नौ आ चुके हैं, यानी कि मैंने इसमें नौ जोड़ा और ये कितना आ गया, चौदह आ गए। तो आपने यहाँ पर देखा तीस से उनतालीस के बीच कितनी संख्याएं आ रही है, तो चौदह आ रही है। तो देखो हमने उसी अनुसार लिखा हुआ है, तीस से उनतालीस चौदह, और चौदह को कैसे लिखा है, तो भाई यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, और ये होता है पाँच, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, और इस अनुसार ही चौदह लिखा हुआ है और इसी अनुसार पूरी टेबल बनाई गई है। और इसको करना है आपको और सबको गिनना है कि भाई कितने होंगे, भाई किसमें कितने आ रहे हैं, और ये टेबल आपको ही बनानी पड़ेगी। और ये टेबल बनेगी कैसे, तो हर किसी को गिनने पड़ेंगे कितने होंगे। डन हो जाएगा कंप्लीट, कोई बात नहीं। यहाँ पर क्वेश्चन ये समाप्त होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट लिखते हो कि भाई ये यहाँ पर पैटर्न पूरा बनता है। ओके, चलो भाई आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है, और अगले क्वेश्चन को भी करेंगे बड़े आराम से सॉल्व।
ओके, चलो मैं इरेज करता हूँ। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो ये लिखा हुआ है, आइए अब हम निम्नलिखित बारंबारता बंटन सारणी लें जिनमें एक कक्षा के 38 विद्यार्थियों के भार दिए गए हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो कुछ ये टेबल इस तरह की बनी हुई है। अब इस टेबल में क्या रखा है, भार जो है वो 31 से 35 है, जो कि 9 विद्यार्थी हैं इसके बीच में। 36 से 40 के 5 विद्यार्थी हैं, 45 से 45 इतने हैं, इतने इतने, इस अनुसार टेबल बनाई गई है। ओके, और कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो 38 विद्यार्थी हैं। डन, कोई दिक्कत नहीं है, चलो भाई ठीक है। अब जैसा कि ये आपके पास है तो क्या इसके अंदर कुछ कंफ्यूजन है, मतलब क्या ये सही है, क्या इससे हम सारा एनालाइज कर पाएंगे? तो भाई नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि मुद्दा ये है कि भाई हमारे पास जो विद्यार्थियों का भार है और उस भार के अंदर ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी का भार 35.5 हो, भाई ऐसा हो सकता है। तो भाई बिल्कुल, क्या फिर ये कहाँ पर आएगा भाई, ये कहाँ पर आएगा भाई? 31 से 35 वाले तो ये हैं, 36 से 40 वाले हैं। अब ऐसा अगर है तो फिर हम कैसे कर पाएंगे, ये 35.5 कहाँ रख पाएंगे? तो भाई मुश्किल है। तो जब भी आपको ऐसा कुछ दिखे कि ये कॉन्टिन्यूस में नहीं है, लगातार में नहीं है, संतत में नहीं है, ठीक है, तो उस कंडीशन में इसको कंटिन्यूस में, संतत में बनाना पड़ेगा। और कैसे बनाएंगे, तो इसका एक तरीका ये होता है, इस पहले वाले में से पॉइंट फाइव, दशमलव पाँच घटाना होता है, इसमें दशमलव पाँच जोड़ना होता है। यानी कि भाई देखो 31 में हमें घटाना पड़ेगा 0.5 और भाई 35 में, भाई इधर वाला जो 35 है इसमें 0.5 जोड़ना पड़ेगा। और हर किसी में, यानी इस वाले पहले वाले, ये पूरा जो पहली वाली लाइन है ये, ठीक है, इस सब में हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा 0.5। और इधर वाले की बात की जाए ये पूरा, तो इसके अंदर प्लस करना पड़ेगा 0.5, जैसा कि मैं यहाँ दिखा रहा हूँ। जैसे आप इसको घटाओगे तो घटाते कितना आ रहा है, तो घटाते आ रहा है ये 30.5 आ गया। और इधर की बात की जाए तो ये आ गया 35.5 आ गया। इस अनुसार ये बदलेगा। यानी कि अब मैं साथ में इसके वर्ग अंतराल अगर बनाता हूँ, एक मिनट, साथ में अगर मैं यहाँ पर इसके वर्ग अंतराल यहाँ पर बनाता हूँ तो इसके अनुसार क्या होगा, तो भाई यहाँ पर मैंने लिख दिया इसके अंदर क्लास इंटरवल वर्ग अंतराल बनाया है, और इसमें जैसा कि मैंने इसके अंदर घटाया है तो घटाने के अनुसार क्या होगा, तो ये आ जाएगा भाई 30.5 आएगा और यहाँ से आ जाएगा 35.5। डन, ये चीज़ आएगा। अब उसके बाद नेक्स्ट इसमें भी 0.5 घटाना होगा, तो इसमें जैसे ही 0.5 घटाओगे तो ये आ जाएगा भाई 35.5 आएगा। भाई इसमें से 0.5 घटाओगे तो घट के क्या होगा, कम हो जाएगा, कम होके 35.5 आएगा। इसमें 0.5 जोड़ोगे तो इसके अंदर आएगा 40.5 आएगा, भैया आ गया। और इस अनुसार पूरा ही चलता जाएगा। यानी कि मैं अब कह सकता हूं इसके अंदर कि अगला आएगा 41 है तो यही वाली चीज़ यहाँ आएगी, यानी 40.5 आ गया। और ये कितना आ गया है, ये आ गया भाई 45.5, उसके बाद ये 45.5 और वहाँ से 50.5 आएगा। उसके बाद कितना है तो इक्यावन पॉइंट पाँच, सॉरी पचास पॉइंट पाँच, और यहाँ से 55.5, उसके बाद भाई 55.5, और उससे जाएगा साठ पॉइंट पाँच, और भाई अगला आ रहा है साठ पॉइंट पाँच और उससे आ रहा है भाई पैंसठ पॉइंट पाँच। नेक्स्ट हमारे पास भाई पैंसठ पॉइंट पाँच से भाई सत्तर पॉइंट पाँच, और उसके बाद है भाई सत्तर पॉइंट पाँच, और उसके बाद आ रहा है पिचहत्तर पॉइंट पाँच। देखो क्या चीज़ थी। ऐसा अगर आपको डाटा कभी भी दिखे तो फिर आपको उसको इसमें परिवर्तित करना पड़ेगा, यानी कि डाटा हमारा जो भी आंकड़े हैं वो हमेशा कॉन्टिन्यूस होने चाहिए, यानी कि संतत होने चाहिए। ओके, तो इसी अनुसार ही रहेगा आपका। तो भाई इसको हमने कैसे परिवर्तित किया ये आप अब समझ चुके हो। ओके, और जो हमारे सामने दुविधा आ रही थी कि भाई अब साढ़े तीन, मतलब जैसे कि था भाई, जैसे मैंने भी कहा था भाई कि पैंतीस पॉइंट पाँच के जी कहाँ आएगा और पैंतीस पॉइंट तीन के जी कहाँ आएगा, भाई ये सब कहाँ आएंगे। अब अब आप बिल्कुल समझ चुके हो। कोई सा भी वेट आ जाए, चाहे आपके पास आ जाए भाई सत्तर पॉइंट में सात के जी आ जाए, तो इसको भी आप रख पाओगे, कोई दिक्कत नहीं। अब सारे मान को, सारे वेट को हम यहाँ पर रख सकते हैं क्योंकि ये कॉन्टिन्यूस आ गया और सभी को सभी को सभी की जगह को बना रहा है। ओके, तो भाई यहाँ पर ये चीज़ भी कंफर्म होती है, यानी कि यहाँ पर हमने देखा कि इसके भार किस तरह से अरेंज करने हैं वो आप समझ चुके होंगे। डन। तो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, और इसके स्क्रीनशॉट के बाद आज का सेशन इसी के साथ यहाँ पर समाप्त होता है। यानी कि ये जो चार एग्जाम्पल थे जिसके अंदर हमने देखे आंकड़ों को कैसे प्रस्तुत किया जाता है, क्या दिक्कतें आती है, कैसे कैसे आपका आ, जो चिन्ह हमने बनाए थे वो चिन्ह किस तरीके से बनाए थे, ओके, और कैसे हमें गिनना था और कैसे आंकड़ों को हमने यहाँ पर वर्ग अंतराल में कन्वर्ट किया, यानी कि वर्ग बारंबारता में कन्वर्ट किया या फिर सिर्फ बारंबारता में कन्वर्ट किया, ये चीज़ें आपने देख ली है। अब इसी के अनुसार हम करने वाले हैं क्वेश्चन जो कि चौदह दशमलव दो प्रश्नावली के होंगे, वो करेंगे नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट। तो भाई यहाँ नेक्स्ट सेशन में भी बने रहना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है और उसके उसके जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एग्जाम में तो कंफर्मली ही पूछे जाते हैं। ओके, तो भाई इसी के साथ आज का सेशन यहाँ पर समाप्त करते हैं। और भाई इसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो भाई मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं एक दो चैप्टर फ्री उसके बाद पैसे, तो भाई ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं पे करना। जैसे आप देख पा रहे हो वॉच हंड्रेड परसेंट फ्री, यानी कोई भी पैसा नहीं लगेगा आपका। और भाई हाई क्वालिटी एजुकेशन होने वाली है, मतलब एजुकेशन में को, की क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। और यहाँ पर आपको मिलता है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कोर्सेज हमारे क्या क्या अवेलेबल है, तो सीबीएसई इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम, यानी इंग्लिश मीडियम की बात की जाए तो केजी से ट्वेल्थ क्लास तक, हिंदी मीडियम की बात की जाए तो सातवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा तक सभी विषय कंप्लीटली यहाँ अवेलेबल है। ओके, और साथ ही साथ कुछ कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम के प्रिपरेशन भी करवाई जाती है। जैसे आप देख सकते हो कि भाई NTSE, olympiad, CUET, IIT JEE, NEET, UP board, Bihar board की भी स्पेशल क्लासेस हैं।
स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मिलेगी भाई, banking insurance, RRB, SSC, UPSC, JIB, CIB, इस तरह की कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी यहाँ पर करवाई जाती है, जिसके आपको पता ही है चार्जेस कितने होते हैं बाहर, बट यहाँ पर इनमें से किसी के भी कोई भी चार्ज नहीं पे करने, हर चीज़ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री आपको मिल रहा है। ओके, और अगर आप चाहते हो अपने प्रिपरेशन को और भी बेहतरीन करना और एक्स्ट्रा बुक्स को, को फॉलो करना चाहते हो तो यहाँ पर आपके पास मैं आपके लिए मैग्नेट ब्रेन की बुक्स भी अवेलेबल हैं, जो कि आपको यहाँ पर इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, उस लिंक में आप जाके फिलअप किए एक फॉर्म एक फॉर्म फिलअप करोगे, उसके बाद मैग्नेट ब्रेन की टीम आपसे कॉन्टैक्ट में आएगी और आपको बताएगी भाई आप बुक्स कैसे अवेलेबल, बुक कैसे प्राप्त कर पाओगे। ओके, चलो भाई ठीक है, तो यहाँ पर आपको बुक्स यानी हार्ड कॉपी में और ई बुक यानी कि आपके मोबाइल पर या आपके पीसी पर भी अवेलेबल हो सकती है। ओके, नो प्रॉब्लम। तो इसी के साथ अपनी तैयारी आप बिल्कुल बेहतरीन कर सकते हो। और जैसा कि आप लोग हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़े हो, इसी तरह से आप हमारे साथ social site Facebook, Instagram, Twitter, Telegram में भी कनेक्टेड रह सकते हो। और आप चाहते हो पूरा कोर्स बिल्कुल अरेंज और सिस्टमेटिक तरीके से, बेहतरीन तरीके से देखना, तो आप हमारी वेबसाइट पे भी फॉलो कर सकते हो। वेबसाइट पे जाओगे, वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. और भाई वेबसाइट में क्या चीज़ है, तो वेबसाइट की मैं आपको बात बताऊं, जैसे ही आप वेबसाइट पर जाते हो तो वहां पर आपको मिलता है पूरा कोर्स अरेंज और सिस्टमेटिक। और वो कैसे, तो जैसे ही आप उसमें क्लिक करोगे तो उसके अंदर आपको मिलेंगे सारे कोर्स अलग अलग से। जैसे आप हो नौवीं कक्षा में हिंदी मीडियम में, तो आप उसमें क्लिक करना भाई C B S E Hindi medium, Hindi medium, और सी बी एस ई तात्पर्य है एन सी ई आर टी, यानी उसके अंदर पूरे एन सी ई आर टी का सॉल्यूशन है, जो कि आपके यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एम पी बोर्ड, चाहे सी बी एस ई बोर्ड, सबके लिए अवेलेबल है। ओके, सबके लिए एप्लीकेबल है और उसमें आप वहाँ पर पढ़ सकते हो। अब उसमें जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप अपनी कक्षा नौवीं को चुनना। अब नौवीं को चुनने के बाद अपनी विषय गणित को चुनना, और गणित को चुनने के बाद उसमें सारे चैप्टर्स बिल्कुल लाइन वाइज बिल्कुल मिल जाएंगे। और जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है उस पर आप क्लिक करोगे, उस चैप्टर के अंदर जितने भी वीडियोस है वो सब आपको अवेलेबल हो जाएंगे। और भाई उन चैप्टर की वीडियोस के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो भाई किस किस टाइप के वीडियोज़ मिलेंगे, तो वहाँ पर आपको मिलेगा सबसे पहले चैप्टर का एक फुल कॉन्सेप्ट वीडियो, यानी एक वीडियो में पूरे कॉन्सेप्ट को समझाया गया, सारे रूल रेगुलेशन को समझाया गया। उसके बाद मिलता है पूरे एनसीईआरटी का सॉल्यूशन, उसके बाद मिलता है एमसीक्यूज़ की पूरी सीरीज़, यानी बहुविकल्पी प्रश्न जो है उनके भी पूरी सीरीज़ मिलते हैं, फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं, फिर टेस्ट पेपर मिलते हैं, फिर फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं, और भी बहुत सी चीज़ें आपको मिलने वाली है। तो भाई साथ में बने रहिए, पढ़ते रहिए, रेगुलर रहिए, कॉन्टिन्यूस रहिए, भाई मज़ा आ जाएगा और मार्क्स तो आप बिल्कुल आसमान छू जाओगे। डन, चलो ठीक है भाई। तो फिर इन सेशन को भाई आप अपने फ्रेंड सर्कल, रिलेटिव या आपकी जान पहचान में जो भी कोई इन कक्षाओं में पढ़ते हैं या इनमें से कोई भी कोर्स पढ़ रहे हैं, उनको ये चीज़ें सजेस्ट कर सकते हो जिससे उनको भी उसका फ़ायदा मिल पाए। भाई आपको फ़ायदा मिल रहा है, उनको भी फ़ायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। डन, चलो भाई ठीक है। तो इसी के साथ कहना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.